आवाज़ विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है और विशेष में आज हमारे साथ एक बड़े ही प्रतिभा के, एक विशिष्ट प्रतिभा के धनी इस समय हमारे साथ हैं, जो यंग साइंटिस्ट के रूप में जाने जाते हैं। वैसे इंजीनियरिंग उनका फील्ड है, लेकिन यूनाइटेड नेशन ने उनको इस बात के लिए सम्मानित भी किया है। और आपको बताएं कि एक ऐसे प्रोफेसर हैं कि जो अपनी प्रोफेसरी को बच्चों के साथ तो करते हैं, लेकिन कॉलेज में पढ़ाने के साथ-साथ वो उन बच्चों के पास भी पहुंचते हैं जो बच्चे अभावग्रस्त हैं और जिन्हें वास्तव में किसी मार्गदर्शन की ज़रूरत है, और ऐसा मार्गदर्शन जो, जो उनको उनके जीवन के उत्थान के लिए प्रेरित करता है। तो एक ऐसे मोटिवेटर को, एक ऐसे मेंटर को इस समय मैं आपसे मिला रहा हूँ। आप है professor doctor Sanjay Khobragade. Field इनका बच्चों से बातचीत करना और उन्हें मोटिवेट करना और उनके करियर को डिज़ाइन करके देना और उस डिज़ाइनिंग के साथ कैसे आगे बढ़ा जा सकता है इसके लिए गाइड भी करना। डॉक्टर साहब, कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
Thank you. जय भीम।
जय भीम। डॉक्टर साहब, बात यहाँ से शुरू करते हैं। आपके पास प्रोफेसरी तो है, मतलब बच्चों के साथ बातचीत करना ही है, लेकिन आपने ऐसा क्यों सोचा कि उन बच्चों के साथ भी अपने वक्त को बांटा जाए जो बच्चे वास्तव में गांव में पड़े हैं, बहुत दूर है, शहरों से उनका ताल्लुक नहीं होता, तहसीलों, तहसील के प्लेस से उनका ताल्लुक नहीं होता।
जी।
क्यों सोचा आपने ऐसा?
मैं कोंकण में काम करता हूँ, मेरा विद्यापीठ कोंकण में है।
जी।
तो मैं आजू बाजू का जब एरिया में घूमता हूँ तो वहाँ पे देखता हूँ मैं कि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं कि जिनको एजुकेशन के बारे में पता नहीं है।
हम्म, हम्म।
जब बाबा साहब ने उन्नीस सौ छप्पन में जब धम्म दीक्षा ली थी 1956 में, तो उसके बाद में एक विदर्भ में एक और औरंगाबाद जैसे एरिया में बहुत बड़ी सामाजिक और शैक्षणिक क्रांति हुई है।
अच्छा। हम्म, हम्म। जी।
वो सामाजिक और शैक्षणिक क्रांति कोंकण में नहीं हो पाई। तो कोंकण में एजुकेशन के हिसाब से कोंकण के जो लोग हैं वो काफ़ी पिछड़ गए। तो जो शिक्षा का प्रमाण कोंकण में बहुत कम है।
तो शिक्षा का प्रमाण कैसा देखते हैं आप वहाँ? अच्छा।
पहले की जो दो पीढ़ियाँ ही पीढ़ियाँ है वो ज़्यादा पढ़ नहीं पाई। तो उस वजह से क्या हुआ कि जो अभी के बच्चे हैं उनमें शिक्षा के बारे, शिक्षण के बारे में उतना अवेयरनेस नहीं है, वो काफ़ी पीछे है। तो मैं ये जब मतलब गांव-गांव में जाके देखता हूँ तो उनको ये भी पता नहीं है कि दसवीं और बारहवीं के बाद में क्या पढ़ना है। हमारे आगे में एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल हमारे आगे में महामानव डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का, कि जिन्होंने कोलंबिया विद्यापीठ और काफ़ी सारी जगह पे जाके उच्च शिक्षण लिया है।
जी जी।
लेकिन आज के जनरेशन में भी अगर हम लोग आजू बाजू के एरिया में देखते हैं तो वहाँ के बच्चे पढ़े नहीं हैं।
उसका बहुत सारे बैकग्राउंड ये हो सकता है कि मुंबई में छोटा मोटा जॉब उनको मिल जाता है।
अ, लेकिन मुझ म- अ, मैं थोड़ा सा ये अ, ये भी देखता हूँ कि इस तरफ भी अगर हम देखें तो उच्च शिक्षा के प्रति इतना बहुत ज़्यादा रुझान तो इस तरफ भी नहीं दिखता। मतलब जैसे हम अ, विदर्भ देखें, मराठवाड़ा देखें या फिर मुंबई देखें, अ, इस तरफ भी इतना उच्च शिक्षा की ओर बहुत ज़्यादा आकर्षण तो नहीं है। लोग पढ़ते ज़रूर हैं, मतलब यहाँ भी एक सामान्य अमूमन जो जो बैचलर डिग्री होती है उस बैचलर डिग्री तक जाते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, लेकिन शिक्षा के प्रति जिस अवेयरनेस की बात आप कर रहे हैं, अ, ऐसा अवेयरनेस तो इधर भी नहीं है। आपका कैसा मानना है?
मेरा मानना है कि भाई विदर्भ के लोग काफ़ी पढ़े लिखे हैं। उसका मैं कंपैरिजन ऐसे दे सकता हूँ कि अगर आप मुंबई जैसे एरिया में काफ़ी उच्च पदाधिकारी जो लोग देखते हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रमाण विदर्भ के लोगों का है।
जी। अच्छा।
तो हम लोग अगर ऐसे कंसिडर करते हैं कि जैसे मान लो कि पश्चिम महाराष्ट्र के कोई गाँव का एरिया है, कोंकण के गाँव का एरिया है, तो वहाँ के अधिकारी लोग कम हैं।
हम्म हम्म। जी।
वहाँ के क्लास थ्री में लोग हैं, क्लास फोर में जो लोग हैं, वो लोग कोंकण के ज़्यादा है। तो मेरा काम ये है कि वहाँ से भी बाबा साहब के मानने वाले जो लोग हैं या फिर ओवरऑल सभी लोग जो है वो भी पढ़े लिखे होना चाहिए। तो हम लोग क्या करते हैं कि हर गांव में जाके वहाँ पे पाँच पचास सौ अगर बच्चे मिलते हैं तो हर जगह पे जाके मार्गदर्शन दे रहे हैं। हम लोगों ने वहाँ के कई सारे,
अच्छा। तो हम हम लोग आप बार बार जो मैं सुन रहा हूँ हम लोग अ, क्या आपका कोई इंस्टीट्यूशन है?
जब मैं हम लोग बोल रहा हूँ तो मैं काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हूँ।
अच्छा।
एक मतलब हम लोग एक चार या पांच लोगों का एक ग्रुप है, तो वो क्या करता है कि काफ़ी सारे संगठन है या स्कूल है, कॉलेजेस है, इससे जुड़े हुए हैं।
जी। हम्म हम्म।
जैसे मैं रत्नागिरी का एक है, रत्नागिरी का रिटायर्ड अधिकारी का एक ग्रुप है। तो वो नॉर्मली क्या करता है कि एक जनवरी फरवरी महीने के बीच में हर साल एक प्रोग्राम जरूर रखते हो और वहाँ पे हमको बुलाते हैं कि सर यहाँ पे ये ये कीजिए।
अच्छा। अच्छा।
तो कोंकण में कम से कम दस या बारह ऐसे अलग अलग संगठन है जिन जिनका हम लोगों ने नेटवर्क करके रखा है कि गांव-गांव में जाके हर जगह पे जाके वो लोग कार्यक्रम करते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल और एक देना चाहता हूँ कि मैं जहाँ पे रहता हूँ वहाँ से एक 10-12 किलोमीटर के दूर इंदापुर में हम लोगों ने व्यक्तिमत्व विकास केंद्र खड़ा किया हुआ है।
अ, जी। अच्छा।
हमारे साथ में एक युवा क्रांति संगठन है, उन्होंने वो व्यक्तिमत्व विकास केंद्र खड़ा किया।
हम्म हम्म।
उसका उद्देश्य क्या है कि टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी वहीं पे है, वहाँ से 15 या 20 किलोमीटर के दूरी पे वो व्यक्तिमत्व विकास केंद्र है, लेकिन आजू बाजू के लोग हैं उनको ये भी मालूम नहीं है कि वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी और वहाँ से क्या एजुकेशन मिल सकता है। हमारा काम ये है कि सिर्फ उनको एजुकेशन देना ये एक काम नहीं है, बल्कि उनके लिए फॉर्म भरना, उनको एडमिशन दिलाना और उनके लिए उच्च शिक्षा के सारे प्रवेश द्वार खुले करना, ये हमारा काम है और ये हम लोग हर साल करते हैं।
अच्छा। मतलब उनके साथ इस तरह से जुड़ जाते हैं आप। अ, कित कितने गांव से अभी तक आपने संपर्क किया होगा?
मैंने खुद होके कम से कम 125 कार्यक्रम लिए हैं अभी तक। उसमें बहुत अच्छे जगह से लेके तो एकदम छोटे से गांव में जहाँ पे 15 या 20 लोगों को भी मैंने कार्यक्रम लिया है। और ये सारे कार्यक्रम करते समय हम लोग एक ही ध्यान में रखते हैं कि हाँ, बाबा साहब की वजह से हम लोग अधिकारी बने हैं, तो हमारा ये कर्तव्य बनता है कि हम लोग समाज को पे बैक करें। तो ये काम करते समय हम लोग कहीं से भी एक रुपया भी नहीं लेते हैं। हम लोग कोशिश करते हैं कि उन तक, मतलब हमारे पास लैपटॉप है, प्रोजेक्टर है, सारे जो उसके संसाधन लगते हैं प्रेजेंटेशन के लिए वो सारे हमारे पास है, सारे डिवाइसेस हमारे पास में है।
मतलब सारे डिवाइसेस आप लेकर चले जाते हैं।
तो हम लोग गांव में जाते हैं, उनके उनको वहाँ पे प्रेजेंटेशन देते हैं और साथ में कोशिश करते हैं कि हमारे कॉन्टैक्ट के थ्रू जब एडमिशन का समय आता है, मान लो इंजीनियरिंग का, मैं रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट का सीईटी का हेड भी रह चुका हूँ तीन साल तक।
अच्छा।
तो उस वजह से क्या होता है कि जब भी वो बच्चे एडमिशन के लिए आते हैं, मैं और एक बहुत ही सुंदर आपको एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। महाड़ काफ़ी ऐतिहासिक स्थल है, तो महाड़ में एस सी एस टी के लड़कियों के लिए एक हॉस्टल है, गवर्नमेंट का हॉस्टल है।
जी बिल्कुल।
तो वहाँ पे कम से कम साठ सत्तर लड़कियाँ अभी भी रहती है, उनका खाने पीने का सब मतलब गवर्नमेंट संभालते हैं वहाँ पे हॉस्टल के माध्यम से। तो मैं वहाँ पे कम से कम चार या पाँच बार मेरा मार्गदर्शन प्रोग्राम दे चुका हूँ मैं वहाँ पे। तो वहाँ की एक लड़की थी, सौज्ञा नाम था उसका। तो वो जब छोटी थी, करीब मतलब आठवीं नौवीं क्लास में थी, तब मैंने वहाँ पे एक मार्गदर्शन शिविर लिया था। तो तीन साल के बाद वो मुझे ढूंढते ढूंढते यूनिवर्सिटी में आई कि सर कहाँ पे हैं, और मेरे मेरे पास आने के बाद डायरेक्टली उसने बोला कि सर मुझे इंजीनियरिंग करना है।
हम्म, हम्म।
अब उसने बोला इंजीनियरिंग करना है, लेकिन इंजीनियरिंग कैसे करना है ये उसे पता नहीं है, फॉर्म कैसे भरा जाता है ये पता नहीं है, माँ और पिताजी एकदम गरीब है, उनको एजुकेशन के बारे में कुछ पता नहीं है, लेकिन बच्चे में अच्छा कॉन्फिडेंस था कि सर मुझे करना है, मुझे इंजीनियर इंजीनियरिंग करना है।
अच्छा।
मैंने बराबर एग्ज़ाम मतलब जो फॉर्म भरते हैं उसके पहले पंद्रह दिन पहले मैंने उसको बुला लिया, उसका फॉर्म हम लोगों ने भरवा दिया, उसको एक अच्छे जगह पे ये मिला हुआ है, एडमिशन मिला हुआ है, और आज वो बच्ची थर्ड ईयर में है और काफ़ी अच्छा कर रही है।
क्या बात है। अ, अभी त, आपका अ, कितने गांव से आपका संपर्क हुआ है?
मैं कम से कम सौ डेढ़ सौ गाँव जो आजू बाजू में है वहाँ पे मैं जुड़ चुका हूँ, काफ़ी जगह पे लेक्चर लिया है मैंने।
जी। अ, किस किस तरह से डिज़ाइन करते हैं आप बच्चों के करियर को कि अ, इस समय में, क्योंकि इस वक्त को हम देखते हैं कि इस वक्त अ, सिर्फ क्वांटिटी एजुकेशन का कोई ख़ास मतलब नहीं बचा है, अ, लेकिन क्वालिटी एजुकेशन की अ, हमेशा ज़रूरत होती है, वो इस वक्त भी है और कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो आप कैसा सोचते हैं कि इस वक्त में, मतलब जब एजुकेशन भी ग्लोबल हो चुका है और <laughs> ऐसी स्थिति में आप डिज़ाइन करते हुए किन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं?
मैं सबसे पहले ये ध्यान रखता हूँ कि इवन हम लोग मतलब जैसे छोटे से गांव है, तो लेक्चर लेते समय बच्चों को सिर्फ ये नहीं बताना है कि करियर कैसे करना है, तो बच्चों को मोटिवेट भी करना है कि वो कैसे करना है और किस तरीके से करना है।
जी। जी।
और साथ में अपने आप को कंपैरिजन, मत मान लो कि भाई आ, कोई शहर का, मुंबई का बच्चा है, नागपुर का बच्चा है, तो उसमें कॉन्फिडेंस लेवल अलग रहेगा, और गांव का बच्चा है उसमें कॉन्फिडेंस लेवल लेवल अलग रहेगा। तो ये कॉन्फिडेंस लेवल में आपका कॉन्फिडेंस कैसे ऊपर उठाना है, और आप किसी भी मामले में उनसे कम नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ।
आप ये हो सकता है कि मैं इंग्लिश कैसे बोलूँगा, मैं बात कैसे करूँगा, ये बातों में आप पीछे रह सकते हैं, लेकिन ये नहीं हो सकता कि नॉलेज के मामले में आप पीछे रहोगे।
तो ये करने के लिए हमारे साथ में सुनील कदम सर है, वो पुणे यूनिवर्सिटी के ओ रह चुके हैं।
अच्छा।
तो हम लोग नॉर्मली दो जन मिल के ये करते हैं। तो उसमें मैं जो टेक्निकल नॉलेज है, मतलब जैसे कम से कम एक सौ डेढ़ सौ के करीब अलग अलग एजुकेशन ऑप्शंस है, जहाँ पे मेडिकल फील्ड है, इंजीनियरिंग फील्ड है, फार्मेसी है, सभी तरीके के एजुकेशन अपॉर्चुनिटी है। तो उसका एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन मेरे पास रेडी है। तो मैं अपने टेक्निकल नॉलेज पे बात करता हूँ और मेरे साथ में सुनील कदम सर है, वो उनको पूरी तरीके से मोटिवेट करते हैं कि आपको कंपेयर करना है, अगर आप करते हो कि भाई कोई बहुत बड़े सिटी का बच्चा है तो वो आगे कैसे बढ़ रहा है और आप पीछे कैसे रह रहे हो, तो उसमें उस बच्चे को मोटिवेट करते कि वो जो है उससे आप कहीं गुना बेटर हो।
अच्छा, लेकिन डॉक्टर साहब एक बात तो बताइए कि आप तो वैसे इंजीनियरिंग की स्ट्रीम से आते हैं, आ, लेकिन इस वक्त में हम लोग जो देखते हैं कि इंजीनियर्स बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट के शिकार है।
जी।
आ, मतलब पूरे देश का अगर हम लोग एक डाटा लेने की कोशिश करें, आ, इस वक्त तो अभी ब, आ, हमने जो ये तीन चार दिन पहले एक खबर ये भी पढ़ी है कि आ, बहुत अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेजेस ने अपने यहाँ से कुछ डिपार्टमेंट्स को बंद करने के लिए यूनिवर्सिटी को लिखा है।
सही बात है।
तो इस स्थिति में आप इंजीनियरिंग को कैसा देख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का आज भी मतलब ये भी स्थिति, इस स्थिति में भी इंजीनियरिंग की ओर जाने का बहुत ज़्यादा रुझान भी है, और ऐसी स्थिति में अगर अनएम्प्लॉयमेंट भी है, अगर कॉलेजेस ये लिख रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ को कि हमारे यहाँ ये फलां डिपार्टमेंट बंद कर दें, तो आप कैसा देख रहे हैं इस पूरे स्ट्रीम को?
आपका बोलना सही है सर, क्योंकि पिछले साल के एडमिशन में अगर मतलब महाराष्ट्र का सिर्फ स्टेटस दे, देखा जाए तो इंजीनियरिंग में कम से कम तीस हज़ार के करीब सीट्स जो थी वैकेंट थी।
हम्म, हम्म।
इसका मतलब रुझान कम हो रहा है। तो इसके लिए ऑप्शन क्या है कि पैरेलली अलग अलग इसमें अगर हम लोग अपना स्किल डेवलपमेंट करते हैं, या अगर मान लो कि जैसे मैं इंजीनियर हूँ, मैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हूँ, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में सौ अलग अलग डिसिप्लिन है, उसमें से अगर मान लो मैं V S L V L S I में स्पेशलाइजेशन कर दिया, या मेरा खुद का जो डिजाइनिंग है या मेरा खुद का जो एक्सपर्टाइज है वो एंटीना फील्ड में है, अगर मैं एंटीना फील्ड पे प्रॉपरली काम करता हूँ, उसके ऊपर अगर मैं मास्टर बन जाता हूँ तो ईजिली मेरे को जॉब मिल जाएगा।
अच्छा। हम्म, हम्म।
आज मैं आपको कंपेयर करके बताता हूँ कि हमारे इसमें से जो एंटीना फील्ड पे काम कर रहे हैं उसमें से जितने भी बच्चे निकले हुए हैं वो सारे टॉप जगह पे साइंटिस्ट करके लगे हुए हैं।
जी।
मेरा एक बच्चा ISRO में साइंटिस्ट है, कम से कम पाँच या छः बच्चे जो है आईआईटी कैंपस में समीर करके एक ये है आर एन डी है सेंट्रल गवर्नमेंट का, वहाँ पे कम से कम पाँच या छः बच्चे अभी पिछले दो, दो तीन साल में लगे हुए हैं। तो जब इंजीनियरिंग में अगर मतलब आपको ये कम हो रहा है, एडमिशन कम हो रहा है, तो अगर आप किसी पर्टिकुलर इस पे स्पेशलाइजेशन करते हैं, एडिशनल कोर्स करते हैं, सॉफ्टवेयर कोर्स करते हैं या और कुछ ये करते हैं, अपना स्किल डेवलप करते हैं, तो आपको आराम से जॉब मिल सकता है।
मतलब आप ये कहने जा रहे हैं कि आप जिस भी डिसिप्लिन को चुनें उसमें आपकी एक्सेलेंसी होनी चाहिए।
एक्सेलेंसी होना चाहिए। एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को आप पकड़िए, और उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे आप एडिशनल नॉलेज लीजिए।
आ, लेकिन मैं अब दूसरी बात इससे जोड़कर देख रहा हूँ कि जिस तरह से आपने जिन बच्चों को अपना कार्य करने के लिए चुना है वो बहुत ज़्यादा अभावग्रस्त हैं और जिन स्कूलों से आ रहे हैं वो गवर्नमेंट स्कूलें होगी अधिकतर। शायद उस तरफ में कोई सीबीएसई पैटर्न में पढ़े हुए बच्चे शायद नहीं मिले तो उनका लैंग्वेज का प्रॉब्लम होगा। आज के एटीट्यूड्स के साथ जिस तरह से ये सिलेबस डिज़ाइन हुए हैं इनके साथ उनका मैचिंग नहीं हो पाता होगा। आप कैसे इन बच्चों को मोटिवेट करते हैं और तैयार करते हैं?
ये आ, मतलब सामाजिक लेवल पे तो मैं मान मानता हूँ मैं कि ये काफ़ी सारा डिफिशियंसी है।
हाँ हाँ। हाँ।
यहाँ पे मैं स्पेशली विदर्भ में काफ़ी जो एक्टिविटी चल रहा है उससे काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड हूँ मैं।
जी।
उसमें से जैसे पे बैक टू सोसाइटी वाले जो ये है संगठन है वो बच्चों के लिए इस तरीके से काम कर रहे हैं ताकि हर गांव में या हर एरिया में जाके वहाँ के बच्चों का स्किल डेवलपमेंट बोलो या वहाँ के बच्चों का जो एजुकेशन ऑप्शन के हिसाब से आगे क्या करना है इसके बारे में नॉलेज बोलो या फिर अलग अलग तरीके से गाइडेंस गाइडेंस करना है, उसके लिए यहाँ पे विदर्भ में काफ़ी जगह पे सेंटर ओपन किए हुए हैं।
जी।
तो हम लोग कोंकण में भी वही कर रहे हैं। कोंकण में एक ऑलरेडी हमारा जो युवा क्रांति संगठन है उन्होंने अपना व्यक्तिमत्व विकास केंद्र यहाँ पे स्टार्ट कर दिया। मैंने खुद ने एक चार या पाँच एकड़ जगह लिया है कोंकण में। मेरा हेतु भी वही है कि गांव-गांव में जाके जो बच्चे हैं वहाँ से बच्चों को पिकअप करो, हमारे इसमें उनको गाइड करो ताकि उनको फॉरेन में जाके या फिर इंडिया में अलग अलग यूनिवर्सिटी में अच्छा एजुकेशन मिल सके। जब हम लोग उच्च शिक्षा लेते हैं तो उच्च शिक्षा लेना मतलब पैसा खर्चा करना ऐसा नहीं होता है, क्योंकि उच्च शिक्षा में भी गवर्नमेंट अलग अलग तरीके से आपको फेलोशिप देता है, स्कॉलरशिप देता है, ये है, लेकिन उसके लिए एग्जाम देना पड़ रहा है। जैसे मान लो कि अगर आप गेट क्लियर करते हो, आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हो, तो गेट फेलोशिप आपको मिलती है। तो एम एम ई करने के लिए, एम टेक करने के लिए या पी एच डी करने के लिए आपको मतलब फेलोशिप मिलती है, लेकिन ये करने के लिए आपको गेट देना ज़रूरी है। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाता है कि हाँ मैंने गेट दे दिया है और मैं हायर एजुकेशन ले रहा हूँ, तो जितना आपका एडमिशन फीस है उससे कहीं ज़्यादा आपको फेलोशिप मिल जाता है। ये हर जगह होता है, हर इसमें होता है, हमको उसके रास्ते मालूम होना चाहिए। तो
तो ये ये जानकारी आप बच्चों के पास पहुंचाते हैं।
ये जानकारी जानकारी हम लोग देते हैं।
अच्छा, कई बार ऐसा भी तो हो सक होता होगा सर कि जैसे आप गांव में पहुंचे और बहुत अ, अ, किसी बच्चे में बहुत ज़्यादा कैलिबर है, बहुत बेहतर लड़का है, अच्छा स्पार्क है, अ, लेकिन उनके पास में उनका जो आर्थिक स्थिति है बड़ी अभावग्रस्तता है और ऐसी स्थिति में वो बच्चे नहीं बढ़ पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे, तो आप लोग क्या सोचते हैं कि इन बच्चों के लिए अ, कैसे आधार बनेंगे कि वो लोग वहाँ से निकले, बाहर बाहर आएँ? क्या उनके लिए ऐसी कोई आर्थिक व्यवस्था बन सकती है? अ, क्या इस तरह पर इस तरह के काम पर भी आप सोचते हैं?
मैं आपको एक यूनिवर्सिटी, मेरे खुद के यूनिवर्सिटी का एक एग्जाम्पल देता हूँ।
जी।
एक राहुल करके हमारे यूनिवर्सिटी में एक बच्चा था, राहुल वाघमारे करके, वो बहुत ही गरीब परिस्थिति से हमारे यूनिवर्सिटी में आया था जब वो ट्वेल्थ कर रहा था तब।
जी। जी।
तो जब हमको पता चला तो एक तो उसको अलग अलग स्कीम के थ्रू फाइनेंशियल बेनिफिट भी हो रहा था, साथ में यूनिवर्सिटी में खुद अर्न एंड लर्न स्कीम चलता है, काफ़ी सारे यूनिवर्सिटी में है ये स्कीम, बच्चों को मालूम नहीं है।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो ऐसे अलग अलग स्कीम के थ्रू अगर मैं मान लो उसको सपोर्ट मिल रहा है, तो हमारे जो राहुल है, राहुल को उस समय में ये स्कीम नहीं था, लेकिन हमारे फैकल्टी मेंबर ने उनको काफ़ी सपोर्ट किया। उन्होंने क्या किया, हॉस्टल में जो मेस रहता है, मेस में उसको एडिशनल काम दे दिए कि आप थोड़ा वहाँ पे काम करो, आपका अर्निंग भी हो जाएगा।
हाँ हाँ। अच्छा।
और साथ में तो वो बच्चा रात दिन लैब में भी काम करता था, हॉस्टल में भी काम करता था और पढ़ने में एक नंबर एक्सपर्ट था।
हम्म।
तो जब उसका फाइनल फाइनल ईयर मतलब उसने क्लियर किया ग्रेजुएशन में, तो वो बच्चा ऑलमोस्ट पहले चार पांच बच्चों में था टॉपर में, इतना इतना सही बच्चा निकला।
अच्छा।
बाद में उसने फिर उसको कहीं जॉब मिला तो हमारे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट में फिर उसको बुला लिए कि आप जॉब मत करो, आप फिर से पोस्ट ग्रेजुएशन करो।
हाँ।
उसने पोस्ट ग्रेजुएशन ज्वाइन किया, फिर वही दोबारा उसको फाइनेंशियल असिस्टेंट सारे फैकल्टी मेंबर से या फिर यूनिवर्सिटी की तरफ से मिला। ऐसा करते करते फिर बाद में उसने गेट क्लियर किया, आईआईएसटी में से उसने पीएचडी किया। आज वो बच्चा ISRO में साइंटिस्ट है।
क्या बात है।
या तो ये हमारे एग्जाम्पल है। हमारे एग्जाम्पल जो अलग अलग जगह पे गए, इवन हॉलीवुड में हमारे बच्चे हैं, नासा में हमारे बच्चे हैं, अलग अलग जगह पे साइंटिस्ट करके हमारे बच्चे हैं। आप नाम लीजिए, आप सिटी का नाम लीजिए या फिर आप अच्छे पोजीशन का नाम लीजिए, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का जो मेन आदमी है वो हमारा स्टूडेंट है। तो ये जो इंजीनियर बन के गए हुए, ये ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़े बैकग्राउंड से आए हुए बच्चे हैं, ये आम बच्चे हैं जो एकदम सामान्य परिवार से आए हुए हैं।
लेकिन जिनके लिए एक बेहतर गाइडेंस आपके पास से आया और और वो आगे बढ़े।
एक्सेलेंट, यस, वो आगे बढ़े। तो कैसे है बाबा साहब, बाबा साहब जब मतलब वहाँ पे पढ़े हैं, यूके में पढ़े हैं या इंग्लैंड में, अमेरिका में पढ़े, तो वो हम लोग जानते हैं कि पाव का टुकड़ा खा के लाइब्रेरी में पढ़ाई करते थे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ? तो उस समय में उनको गाइडेंस की बहुत ज़रूरत है कि भाई हाँ, आपको अलग अलग फैसिलिटी वहाँ पे अवेलेबल है, फाइनेंशियल फैसिलिटी अवेलेबल है, मेंटल फैसिलिटी अवेलेबल है, या फिर वो भी जो जो भी गाइडेंस है वो अवेलेबल है, आप उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन कीजिए। अगर प्रॉपर यूटिलाइजेशन करते हैं, अपने करियर पे आप फोकस करते हैं, तो डेफिनेटली हम लोग बाबा साहब के समान बड़े हो सकते हैं।
आ, ये पर्सनालिटी बिल्डिंग पर आप बहुत काम करते हैं। आपने कहा भी कि व्यक्तित्व विकास जो केंद्र है वो भी आपने बनाया है। अभी इस समय आपको बहुत सारे लोग जो देख सुन रहे हैं, इनमें से अगर कोई जो बच्चे आपको देख रहे हैं तो उनके लिए आप क्या कहेंगे कि किस तरह से अपनी पर्सनालिटी को बिल्डअप किया जा सकता है, क्या लगता है आपको?
मुझे लगता है कि भाई जो लोग सिटी में रहते हैं, मान लो अगर मैं सिटी के हिसाब से कंसिडर करता हूँ, जो लोग सिटी में रहते हैं उतना ही कैलिबर गांव के लोग बच्चों में भी है। इनफैक्ट मैं ये बोलता हूँ कि गांव के बच्चे में अगर मान लो कि कोई चंद्रपुर या गढ़चिरौली का बच्चा है, उसमें ज़्यादा कैलिबर है क्योंकि वो उस मिट्टी से ये हुआ है।
अच्छा।
अगर उसके ऊपर उसने अपने खुद के ऊपर ज़्यादा फोकस किया ना, वो बच्चा कहाँ के कहाँ पहुँच सकता है।
और उसके सामने चैलेंजेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं।
उसके क्योंकि चैलेंजेस मतलब हम लोग ऐसे कंसिडर कर सकते हैं कि वो बच्चे में इनबॉर्न क्वालिटी जैसे है कि वो किसी भी चैलेंजेस को फेस कर सकता है। सो, मैं मेरा ये मानना है। तो मैं ये बोलता हूँ कि उसको अगर प्रॉपर तरीके से हम लोग उसको ये करते हैं, फोकस करते हैं, गाइड करते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सेलेंस, क्योंकि success depends on the opportunity,
मतलब किसी भी चुनौती का सामना करने की उसकी जिसकी तैयारी है।
उसकी काबिलियत रहती है। तो मेरा ये मानना है कि हर बच्चे में वो काबिलियत होती है। ज़रूरी है कि जब आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है उस अपॉर्चुनिटी का आप प्रॉपर यूटिलाइजेशन करें।
चलिए डॉक्टर साहब, यहाँ हमें इस बातचीत को रोकना होगा, लेकिन चलते-चलते मैं एक बात आपसे जानना चाहूँगा कि एक संदेश के रूप में अगर इस पूरी कन्वर्सेशन को, इस पूरी बातचीत को अगर हम लोग समराइज़ करना चाहें तो आप क्या कहेंगे एक छोटा सा संदेश के रूप में?
मैं ये सोचता हूँ कि बाबा साहब बाबा साहब करके बड़े हो पाए, उसका एक कारण एक है कि बाबा साहब इंडिया में से भी बाहर निकल के विदेशों में एजुकेशन लिए हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है विदेश में जो सबसे अच्छी चीज़ें हैं, सबसे अच्छा एजुकेशन है, वो उनको मिल पाया और इसलिए फिर यहाँ पे काफ़ी सारे जो बदलाव है वो बदलाव कर पाए। हमारा इस इसका डिस्कशन का मैं रिजल्ट निकालूंगा या फिर आगे मैसेज देना चाहूँगा कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे भारत से बाहर निकल के वर्ल्ड में जाए, क्योंकि वर्ल्ड के अगर सबसे टॉप रैंकिंग वाले यूनिवर्सिटी कंसिडर करते हैं तो हमारा नंबर काफ़ी पीछे में है। क्यूएस रैंकिंग में वर्ल्ड में काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट ऐसे हैं कि जहाँ पे इवन हमारे बच्चे भी वहाँ पे है, काफ़ी सारे, अमेरिका पकड़ो, यूके पकड़ो, यूरोप पकड़ो, क्यूएस रैंकिंग में बाहर के जितने भी यूनिवर्सिटी वहाँ पे हमारे बच्चे हैं। मैसेज मेरा यही देना रहेगा कि हम लोग चाहे कितने भी गरीब हो, हम लोग चाहे कितने भी क्या बोलते हो कि हम लोग कठिन परिस्थिति में जी रहे हो, उसके बावजूद भी हमारे हमने एक ऐसा उद्देश्य रखना चाहिए कि वर्ल्ड के सबसे टॉप यूनिवर्सिटी में हमारा एजुकेशन कैसे होता है। अगर हमारा वहाँ पे एजुकेशन होता है और वहाँ से हम लोग रिटर्न भी आते हैं तो ईजीली हम लोग यहाँ का समाज चेंज कर सकते हैं। और समाज बदलने के लिए एजुकेशन ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। चाहे आप सावित्री माता फुले लीजिए, महात्मा फुले लीजिए, चाहे आप शाहू महाराज लीजिए, बाबा साहब आम्बेडकर लीजिए, ये सबका कॉमन अगर पॉइंट आप कंसिडर करते हैं तो एजुकेशन है। तो मेरा बोलना यह है कि हमारे बच्चों ने एजुकेशन में टॉप में जाना चाहिए।
शिक्षा ये सबसे महत्वपूर्ण विषय है, लेकिन शिक्षा ये गुणवत्ता के साथ हो और उसके पूरे कौशल के साथ हो। अगर ये पूरे कौशल के साथ अगर विकसित होती है तभी इस शिक्षा का कोई खास मतलब निकलेगा, क्योंकि ये वक्त जितनी चुनौतियों के साथ हम सब के सामने आया है। डॉक्टर Sanjay Khobragade साहब कहते हैं कि संभावनाएं सब में होती हैं, ऐसा कोई नहीं कि जिसके पास संभावनाएं नहीं है, लेकिन हर एक ने अपने अंदर के गुणों को, अपने आंतरिक गुणों को विकसित करना होगा और उसको उसके चरम तक ले जाना होगा, यानी कि उसके एक्सेलेंसी तक ले जाना होगा। और वर्ल्ड की दुनिया की जितनी भी टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं, इन टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ में अपने आप को रखना होगा और उसमें साबित भी करना होगा, तब कहीं एक बेहतर जीवन की ओर हम लोग मुड़ सकते हैं। एक मेंटर के साथ हम लोग बातचीत कर रहे थे जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट में अपने गाइडेंस को देता है, professor doctor Sanjay Khobragade. Doctor साहब, आप हमारे साथ आए, हमसे बातचीत की, इस पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप बने रहिएगा AWAAZ INDIA के साथ, प्रोग्राम आगे भी जारी है।
Thank you.